Family Guru. साकार करें सपने अपने।
जीवन साथी हर कोई चाहता है उससे परफेक्ट जीवन साथी मिले, लेकिन सबकी तमन्ना पूरी कहाँ होती है? आपकी हो सकती है। आपको परफेक्ट जीवन साथी मिल सकता है क्योंकि मैं आपके पास हूँ। मैं आपको परफेक्ट जीवन साथी दिलाने का तरीका बताने वाली हूँ। आज आप जानेंगे आपके लिए परफेक्ट जीवन साथी कौन है, कौन आपके साथ अच्छे से रहेगा और किसके साथ आपको दिक्कत होगी। पहले से जान लेंगे तो पार्टनर चुनने में दिक्कत नहीं आएगी। आपको बजरंग बली और मंगल ग्रह के बीच का कनेक्शन पता चलेगा। आपका सब मंगल मंगल होगा। क्या आपके घर में ऐसा ही लड़ाई झगड़ा होता है, जीवन साथी से बनती नहीं, या फिर आपके घर में ऐसे रोमांस होता है? घर में प्यार होता है तो ठीक है, लेकिन अगर लड़ाई होती है तो हो सकता है आपने अपना जीवन साथी गलत चुना हो। अगर आप जीवन साथी चुनने जा रहे हैं या जा रही हैं तो आपकी राशि के हिसाब से कौन सा जीवन साथी बेस्ट रहेगा, आइए जानते हैं। मेष राशि के लोग बहुत ही मददगार और दयावान होते हैं। इनको दूसरों को सुख देने से शांति मिलती है। इनकी केमिस्ट्री वृश्चिक, कर्क, तुला और कन्या राशि के साथ अच्छी रहती है। वृश्चिक राशि के लोग अपने ऊपर बहुत ज्यादा कंट्रोल रखते हैं। इनको सभी काम रीति रिवाजों के अनुसार ही करना पसंद होता है। ये अपने पार्टनर को भी काफी सोच विचार के बाद चुनते हैं। इनकी जोड़ी मिथुन, कुंभ, धनु और कन्या राशि वालों के साथ बेहतरीन होती है। मिथुन राशि वाले लोग रिलेशनशिप को तवज्जो देते हैं, इसीलिए इनको कर्क, वृश्चिक, मकर और कन्या राशि के लोगों को आसानी से इनकी ट्यूनिंग बैठ जाती है। कर्क राशि के लोग दूसरों की खुशी में खुश रहते हैं। इस राशि के लोग अपने पार्टनर की खुशी के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। इसीलिए पार्टनर बनाने के लिए सिंह, मकर और मीन राशि के लोग सबसे अच्छे ऑप्शन हैं। सिंह राशि के लोग लियोज, ये लोग थोड़े से ज्यादा समझदार होते हैं। अपनी सेंसेस से जल्द ही जान लेते हैं अपने पार्टनर का दिल कैसे जीत लिया जाए। वैसे तो किसी भी राशि के व्यक्ति के साथ आसानी से एडजस्ट हो जाते हैं, लेकिन इनकी केमिस्ट्री सिंह, वृश्चिक, मेष, धनु राशि वालों के साथ शानदार होती है। कन्या राशि के लोग, ये लोग काफी बेबाक और खरा बोलने वाले होते हैं। ये अपने मन में कुछ नहीं रखते और सादगी पसंद करते हैं। इनकी केमिस्ट्री मेष, सिंह और मिथुन राशि वाले लोगों के साथ अच्छी जचती है। अभी आपको छह राशियों के बारे में बताया है, छह राशियों के बारे में बताना बाकी है। आपको आगे इस शो पर बताऊंगी, बस कुछ ही देर में। अभी एक और जरूरी चीज बताती हूँ।
अब आखिरी छह राशियों का इंतजार खत्म कर देती हूँ। आपको अपनी राशि के हिसाब से किस राशि के पार्टनर को चुनना है, आइए ये बता देती हूँ। आपकी जिंदगी रोमांस में बीतेगी। तुला राशि के लोगों को प्यार पाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन प्यार मिलने के बाद पूरी शिद्दत से निभाते हैं। इनकी जिंदगी सिंह, मेष, मिथुन और कुंभ राशि के लोगों के साथ प्यार से बीतती है। वृश्चिक राशि के लोग प्रेम के भूखे होते हैं, हमेशा प्यार के लिए तैयार रहते हैं। ये कभी भी प्यार से संतुष्ट नहीं होते और अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक चले जाते हैं। इनके लिए वृश्चिक, सिंह, वृश्चिक और मीन राशि वाले लोग बेस्ट हैं। धनु राशि के लोग बहुत ही ज्यादा रोमांटिक होते हैं। ये लोग अपनी जिंदगी वृषभ, तुला, मीन और मकर राशि के लोगों के साथ खुशी से बिता देते हैं। मकर राशि के लोग प्यार और केयर के भूखे होते हैं। इन्हें किसी भी एडवेंचर से, किसी भी रिस्क से डर नहीं लगता और सब कुछ एक्सपीरियंस करना चाहते हैं। इन लोगों को शांत और समझने के लिए मेष, मिथुन और कुंभ राशि के लोग परफेक्ट होते हैं। ये राशि के लोग इन राशि मकर राशि वालों को पूरा समझेंगे और साथ भी देंगे। अब कुंभ राशि वाले कैसे होते हैं? ये थोड़े से शर्मीले होते हैं और तो और ये लोग रिजेक्शन से डरते हैं, इसीलिए चाहते हैं कि इन्हें खुद प्रपोजल आए। वृश्चिक राशि वालों के साथ कर्क, वृश्चिक, कन्या और मकर राशि वालों के साथ इनकी जिंदगी हंसते खेलते बीतती है। मीन राशि वाले जो लोग होते हैं ये लोग थोड़े सनकी होते हैं, गुस्सैल, चिड़चिड़े और एक राय वाले होते हैं। इसलिए इनकी जिंदगी सिंह, वृश्चिक और तुला राशि के लोगों के साथ खुशहाली के साथ बीत सकती है, क्योंकि सिंह, वृश्चिक और तुला राशि के लोग किसी का भी दिल आसानी से जीत लेते हैं और आसानी से एडजस्ट हो जाते हैं। आपसे बाकी बातें होती रहेंगी, लेकिन मुझे एक बात बताइए, क्या आपका माइंड रिलैक्स नहीं रहता? कुछ ना कुछ हलचल मची रहती है। शांति के लिए आप पूरी तरह से अनईजी होते हैं। तो चलिए आपको पाँच मिनट में रिलैक्स होने की आसान टिप दे देती हूँ। आप घर में, ऑफिस में, जहाँ भी हो, खुद रिलैक्स कर पाएंगे। हमारी पांच उंगलियां हमारे पांच इमोशंस को, नेगेटिव इमोशंस को कंट्रोल करती हैं। जैसे ये जो आपका अंगूठा है, ये वरी आपकी चिंता को कंट्रोल करता है। ये उंगली आपके फियर को, आपके डर को कंट्रोल करती है। ये उंगली आपके गुस्से को कंट्रोल करती है। ये उंगली आपके दुख को, अगर आप कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं या आप दुखी मन में हैं, ये उंगली उसको कंट्रोल करती है। और ये उंगली कंट्रोल करती है आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट को, अपनी कॉन्फिडेंस को।
अब आप पूरे दिन में अगर आप बहुत गुस्से में आते हैं तो अपने लेफ्ट हैंड से राइट हैंड की इस उंगली को पकड़िए और इसको दबाइए, एक से दो मिनट तक इसको यूं दबाइए। फिर यही काम दूसरे हाथ से भी कीजिए दो मिनट तक। अगर आपको किसी भी चीज़ की चिंता हो रही है तो एक हाथ से इस थंब को यूं दबाइए, दो मिनट तक प्रेस कीजिए और ऐसा ही इस हाथ से भी कीजिए। अगर आपको लगता है आप में सेल्फ रिस्पेक्ट की कमी है, लोग आपकी बेइज्जती करते हैं और आप उसको एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, खुद को सेफगार्ड नहीं कर पाते हैं या अपनी कम्युनिकेशन को बेटर बनाना चाहते हैं, इस उंगली को यूं प्रेस कीजिए दोनों हाथ की। अगर आप दुखी हैं, आपको डिप्रेशन ज़्यादा होता है, इस उंगली को प्रेस कीजिए। जब बच्चे एग्जाम देने जाते हैं, डरे हुए होते हैं, उन्हें बोलिए जब गाड़ी में बैठे हों, बस में बैठे हों, तो रिवाइज करते करते इस उंगली को प्रेस करें, सारा डर खत्म हो जाएगा इंडेक्स फिंगर को प्रेस करने से। और अपने आप को बैलेंस करने के लिए, अपने आप को पूरी तरीके से वापस स्ट्रेस फ्री करने के लिए सेंटर ऑफ द पाम को भी ऐसे दो मिनट तक प्रेस करें। कुछ सेकंड नहीं, कम से कम दो से तीन मिनट प्रेस करें, आपको इंस्टेंट रिलैक्सेशन मिलेगा। ट्राई कर कर देखिए। अब आपके लिए बहुत खास एस्ट्रो स्पेशल की बारी है। इस सेगमेंट की जानकारी आपको यही मिलती है, ये एक्सक्लूसिव होती है क्योंकि ये आपके मेरे बीच की बात होती है। क्योंकि आज लव एस्ट्रो है तो चलिए आपके लव को बेटर करने के लिए आपको कुछ खास टिप दे देते हैं। देखिए, अगर आपकी लव लाइफ अच्छी नहीं चल रही, अगर आपकी लव लाइफ में रोमांस नहीं है, रोमांस का प्लैनेट कौन सा होता है? अब तक तो आप मेरे साथ बात कर कर इतना जान ही गए हैं कि रोमांस का प्लैनेट होता है वीनस। और वीनस की कौन सी चीज होती है? वीनस की चीज होती है कर्ड। तो अगर जिससे आप प्यार करते हैं उसको किसी भी तरीके से अपनी कर्ड खिलाएंगे, यानी कि एक दूसरे की कर्ड झूठी शेयर करेंगे, चाहे एक चम्मच से हो या आधी खाकर हो, कर्ड के शेयर करने से आप दोनों के वीनस इंटरमिंगल कर जाएंगे और आप दोनों के रिश्ते पहले से बेटर हो जाएंगे। इसी को और ज्यादा स्ट्रांग बना सकते हैं। वीनस का एक और फ्रेंड होता है, वीनस का फ्रेंड होता है मार्स। अब मार्स जो है वो भी पैशन का प्लैनेट है। वैसे तो शनि भी दोस्त है, लेकिन शनि ठंडा प्लैनेट है, कोल्डेस्ट प्लैनेट है ना, सूर्य से दूर है, लेकिन मार्स हॉट प्लैनेट है। मार्स रिश्तों में पैशन लाता है। तो वीनस की चीजों को हम मार्स के साथ मिला देंगे। जैसे दही के अंदर आप कोई रेड कलर की चीज डाल सकते हैं, जैसे स्ट्रॉबेरीज। दही के अंदर आप थोड़ा सा शहद डाल सकते हैं, फिर उसको आपस में एक दूसरे को खिलाइए। इससे वीनस और मार्स की एनर्जी जब दोनों के झूठे खाने से इंटरमिंगल होगी, अगर आप झूठा नहीं खिला सकते तो अपना झूठा ही उनको डाल के दे दीजिए। इससे भी आपके प्लैनेट्स बहुत अच्छे से काम करेंगे। प्लैनेट्स तो काम करते ही हैं, लेकिन हमें उन्हें एक्टिव करना पड़ता है, उन्हें मोशन में लाना पड़ता है। ये करने से आपके दोनों प्लैनेट्स एक्टिव हो जाएंगे और लव लाइफ में पैशन आ जाएगा।
Family Guru. साकार करें सपने अपने।